बीते सप्ताह पाकिस्तान के पूर्व पीएम imran khan की गिरफ्तारी के बाद समर्थकों द्वारा कोर कमांडर के घर में आग लगाने और हिंसा के संबंध में उनके खिलाफ लगाए गए आरोप सोमवार को Lahore High Court में सुनवाई की गई, जहां पूर्व प्रधानमंत्री imran khan कड़ी सुरक्षा के बीच Lahore High Court में पेश हुए। उनके साथ पत्नी Bushra Bibi भी मौजूद थी। सुनवाई के बाद अल कादिर मामले में इमरान की पत्नी Bushra Bibi को 23 मई तक जमानत दे दी गई है। तो वहीं imran khan को जान से मारने की धमकी भी दी जा रही है। जानकारी के मुताबिक इमरान की गिरफ्तारी के बाद 9 मई को हिंसा और लाहौर में कॉर्प्स कमांडर हाउस में आग लगाने के अलावा राज्य की इमारतों और सैन्य प्रतिष्ठों पर हमला करने और नुकसान पहुंचाने के लिए कई मामले दर्ज किए गए थे। इन मामलों में ही आज सुनवाई की गई। इससे पहले शुक्रवार को जमानत मिलने के बावजूद फिर से गिरफ्तारी के डर से इस्लामाबाद उच्च न्यायालय परिसर में घंटों समय गुजारने के बाद imran khan शनिवार को लाहौर स्थित अपने आवास लौट आए थे। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने 70 वर्षीय imran khan को 9 मई के बाद दर्ज सभी मामलों में गिरफ्तार करने से रोकते हुए उनको जमानत दे दी गई थी। साथ ही आगे की राहत के लिए उन्हें 15 मई को Lahore High Court का दरवाजा खटखटाने के लिए कहा था। तो वहीं राष्ट्रीय जवाबदेही ब्यूरो Al Qadir Trust मामले में imran khan को 9 मई को गिरफ्तार किया था। इसके बाद पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट ने इस्लामाबाद हाई कोर्ट परिसर में imran khan की गिरफ्तारी को अवैध घोषित कर दिया था और मामले को हाई कोर्ट में पेश कर दिया था। इस बीच पंजाब के पुलिस महानिरीक्षक डॉक्टर उस्मान अनवर ने रविवार को बताया था कि imran khan की गिरफ्तारी के बाद भड़की हिंसा में शामिल होने के आरोप में पंजाब प्रांत में 3,500 से अधिक लोगों को गिरफ्तार किया गया। उन्होंने कहा कि उनमें से अधिकांश पर आतंकवादी विरोधी अदालतों में मुकदमा चलाया जाएगा। तो वहीं आपको क्या लगता है हमारी इस खबर से, आप हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और ऐसे ही देश दुनिया की तमाम खबरों को देखने के लिए बने रहिए सिर्फ JANHITTIMES पर।